मैं मीडिया की वसादत से दिल खुसूस पीर पंचार वादिये चिनाब गूल गुलाबगड को मीडिया की वसादत से यह इंफार्मेशन करता हूं और गुजारश करता हूं कि मैंने कल ही लोग सबह में अपना नामीनेशन फार्म दिया है और आज वेरिफिकेशन होने के बाद मेरा फार्म दुरुस्त पाया गया तो अल्लाव के फजल और करम से मुझे एक मौका मिला है वहाँ पे नामीनेशन देने का और लोगों की खित्मत करने का तो मैं नौजमान बाहियों से गुजारश करता हूं कि आप मेरी सपोर्ट करें हम वणी चिनाब, खेताई पीर बंचाल अलाके गुल गुलाव गड़ की बात को आगे बढाये शिबिर साब आप कुंसी पार्टी से यलेक्शन लट रहे हैं मैं किसी पार्टी से नहीं हूँ, मैं आज़ाद अमेदवार हूँ, मैं किसी पार्टी से नहीं हूँ क्योंकि पार्टिया बड़े-बड़े लोगों की है तो मैं इसलिए मैं आज़ाद अमेदवार नामिनेशन किया हूँ शबीर साब आपका क्या मुदा रहेगा इस एलेक्शन में आने के लिए क्या सोच के आएगा असलिए मेरा यही है कि हमारा बिल्खसूस वादिये चिनाव जो भेदबाव पीर पंचाल और वादिये चिनाव के साथ हो रहा है, गूल गुलावगड़ के साथ हो रहा है तो इसलिए मैं इस फ्रेंट पे आया हूं मैं नौजवान साथियों से यही गुजार्श करता हूं नौजवान जैसे यूथ है या आपको जब आप कल फाम नौमिनेट कर रहे थे उस समय भी बहुत अक्सिरत में आपके साथ यूथ था कुठवा में तो उनके लिए क्या मैसेज रहेगा बागी यूथ के लिए मैं कहता हूं अपने साथियों से जैसे मेरे सथ नौजवान बाही जो थे कुठवा से थे जमू से थे गुरावगण से थे मोहर से जगलगां से मेरे साथ sharply जी इतने भी वहां थे में उनको मबार्ग बात देता हूं उनका शुर्यादा करता हूं जो मेरे साथ आइदा इस बार यूत ने सबने मिलके मel इँए इस बार कि तरह पीर पंचाल और चनाव वेली को किनार के लूग रहते हएं इस बार नजर अंदाज नहीं करेंगे उन्हें खुद फैसला कर किया है कि ये दो पीर पंचाल और चिनाब वैली भी नमाइदगी चाहते हैं ताकि उनकी आवाज देहली तक पहुंचे तो पूरी अवाम ने शबीर साथ का पूरा साथ दिया है हम भी पूरा साथ दे रहें इ दिन रात मेहनद करके हमारी पूरी कोशिश है इन्शालला जल्द ही जब रिजल्ट आएंगे तो शिबीर साथ इन्शालला देहली पालिमिट में इस गरीब अमाम की आवाज उठाएंगे